जी आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे Ravizone Farming Leader में।
धन्यवाद त्यागी साहब।
सामने जो दर्शक हमारे किसान भाई देख रहे हैं उन्हें आप एक बार अपना परिचय दें।
नमस्कार दर्शकों, मेरा नाम है मोहित मुंजाल, मैं कल्याण हरियाणा से बिलोंग करता हूँ और मेरी जो फर्म का नाम है वो होप ब्रीडर्स है।
तो मुंजाल साहब, आप जो आज हमें कौन सी ब्रीड के बारे में बताने वाले हैं?
सर मेरे पास इस time R I R breed के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। जो are I R breed है ये बेसिकली अंडे के लिए है।
जी तो अंडे की अगर बात करें, जैसे आपने कहा अंडे के लिए है, तो ये जो है पूरे साल में यानी कि तीन सौ पैंसठ दिन में कितने दिन अंडे देती है?
जी सर। सर अगर तीन सौ पैंसठ दिन की एवरेज की बात की जाए तो एक साल में लगभग दो सौ तीस से दो सौ पचास अंडा ये are I R की ब्रीड दे देती है। और इसका जो पालने का खर्चा है वो एक साल में इसका जो पालने का खर्चा है वो लगभग पाँच महीने में चार सौ से साढ़े चार सौ रुपये आते हैं, जिसके अंदर आपकी फार्म, बिजली, लेबर, वैक्सीनेशन वगैरह, फीड वगैरह सब इसमें इंक्लूड हो जाता है।
तो बच्चे की जो कीमत है वो भी उसी के अंदर है?
बच्चे की भी कीमत इसी के अंदर आती है।
अच्छा, वो फाइनल है, वैक्सीन वगैरह सब कुछ है।
फाइन, सब कुछ फाइनल है इसके अंदर।
तो क्या जो वन डे का बच्चा है वो कितने दिन तक आप अगर हम पालें, उसकी देखभाल करें, जो वो अंडे पे आ जाए, अंडे देना कितने दिन में शुरू करता है?
अंडे देने के लिए देखो, वैसे तो आपकी जो ये are I R की ब्रीड है ये पाँच महीने में अंडे पे आ जाती है। बाकी आपकी कुछ सेवा के ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसकी कैसे देख रेख कर रहे हैं, बाकी सब इस पे डिपेंड करता है कैसे करी है।
हाँ, कि हमने उसकी देखभाल कैसे की है। और एक जो हमारा मुर्गा है are I R का, वो कितने दिन में कितना वेट गेन कर लेता है अगर हम chicken purpose से अगर देखें तो
R I R R I R के मुर्गे के अगर चिकन पर्पज में देखें तो लगभग चार महीने में ये ढाई से पौने तीन के जी वेट गेन कर लेता है और इसका हाईएस्ट वजन जो छः महीने में लगाएं तो तीन सवा तीन के जी के आसपास चला जाता है मेल का। अगर इसकी फीमेल की बात करें तो सतारह अठारह सौ ग्राम लेइंग पे आने के लिए इसका वजन हो जाता है।
वजन हो जाता है।
जी
अब अगर हम जैसे ये देसी रंगीन वर्ड है, इसकी जो चिकन की कीमत है मार्केट में वो आपको क्या मिल रही है?
सर देखो, ये मार्केट है, इसके अंदर ये पोल्ट्री जो है ये खेती में इसलिए डाल रखी है क्योंकि इसका डेली का रेट है। इसके चूजे की भी डेली की कीमत है, इसकी फीड की भी डेली की कीमत है, इसकी जो बड़ी मार्केट है जो मुर्गा मंडी है उसकी भी डेली की कीमत है। जैसे हम लगभग, मैं आपको आइडिया दे के चलता हूँ, लगभग एक सौ अस्सी से दो सौ दस रुपये के जी कुछ भी रेट हो सकता है, मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है।
हाँ, वो मतलब ऊपर नीचे चलता रहता है। अब अगर हम इसके अंडे की बात करें तो हमें अंडे के रेट जो है किस टाइप से मिलते हैं?
सर अंडे के रेट की अगर हम होलसेल में बात करें तो लगभग आठ से लेके दस रुपए के आसपास है। अगर हम वहीं रिटेल में बात करें तो बीस से पच्चीस रुपए जैसे नॉर्मल आम आम गाँव में देखते हैं तो वो रेट मिल जाता है।
अब आपके पास इतनी वर्ड हैं, इतनी अंडे की जो है आपके पास जो है कंजप्शन है, तो वो जो अंडा है वो आप किस तरीके से कहाँ सेल कर रहे हैं?
सर देखो, अगर आप इसकी अंडे की खपत की बात करें तो खपत अगर सर्दियां हैं तो डिपेंड करता है मौसम के हिसाब से। अगर सर्दियां हैं तो लोकल या हम होलसेल में भी खाने में इसको सेल कर देते हैं। और अगर हम वहीं इसको गर्मियों की बात करें, जैसे कि किसान फार्मर भाइयों का अंडा बिकता नहीं है गर्मियों में, तो गर्मियों में हम इसको चिक्स बेचते हैं, इसके चूजे निकाल के बेचते हैं अंडों से।
जी। अच्छा अच्छा, चूजे बेचते हैं तो चूजा कितने दिन का चूजा आप देते हैं?
जी सर। सर देखो, वैसे तो हम एक ही दिन का, जिस किसी ने अगर कॉमर्शियल फार्मिंग करनी है तो एक ही दिन का बर्ड लेता है वो, तो एक ही दिन का बर्ड हम सेल कर देते हैं।
जी। और अगर मान लिया कोई बड़ा लेना चाहे तो उसका,
तो हाँ, हम उसको हफ्ते दस दिन का जैसे उसकी रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से दे देते हैं।
तो अगर हम रेट की बात करें तो वो रेट क्या रहता है उसका, एक दिन के का या हफ्ते दस दिन का?
अगर हम एक दिन के चूजे की बात करें तो डेली का रेट है, जैसा कि मैंने पहले भी बताया है, तो रेट लगभग आपका तीस से लेके पैंतीस के नियर अबाउट रहता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे डेली का ही रेट है, डेली होता रहता है।
जी, ऊपर नीचे इसी के बीच में रहता है,
अगर हम इसके बड़े बर्ड की बात करें, जैसे कि हफ्ते दस दिन का बर्ड है, तो वो आपका लगभग एक दिन के दो रुपये के हिसाब से चार्जेस होते हैं उसके, इंक्लूड करते चले जाएंगे।
वो ऐसे ही इंक्लूड करते चले जाएंगे। तो मुंजाल साहब, अगर कोई छोटी पूंजी वाला हमारा किसान या नया आदमी अगर ये काम करना चाहे तो वो किस किस तरीके से करे?
सर देखो, अगर तो आपका कोई छोटी पूंजी वाला हमारा जो फार्मर भाई है इस काम को करना चाहता है, पहले तो मैं ये कहूँगा कि कम से कम से स्टार्ट करे, अपने फार्म पे स्ट्रक्चर पे पैसा मत लगाए।
जी,
उसके पास कोई भैंसों का बाड़ा हो या कोई जगह एक्स्ट्रा पड़ी हो उसके अंदर काम कर ले, या कुछ आपका इसका बर्ड को पालने का ये है कि आप फ्री रेंज में भी इस बर्ड को पाल सकते हो, बैकयार्ड में भी पाल सकते हो।
एक्स्ट्रा हो,
अगर हम इसके खाने की बात करें, कोई छोटा फार्मर भाई है तो वो कुछ फीड, जैसे कि आप मान लीजिए चलिए एक महीने के लिए फीड और उसके बाद कुछ वेस्टेज, जैसे कि घर की वेस्टेज है, किचन वेस्टेज है, घास है, पालक है, बरसीन है, हरी सब्जी कुछ भी है, तो वो दे सकता है।
हाँ, मंडी की वेस्टेज ले आए, जो भी ले आए उससे पूरा हो जाएगा।
मंडी की वेस्टेज दे के पाल सकता है, उसको बैकयार्ड के लिए पाल सकता है। बट अगर यही कोई कॉमर्शियल फार्मिंग करना चाहता है तो उसके लिए उसको फीड की ही रिक्वायरमेंट रहती है।
अब कॉमर्शियल करने के लिए वो कितने वर्ड से करे, कॉमर्शियल स्टार्ट करे, क्योंकि जिससे कि उसे आउटपुट भी सही आ सके।
सर सर अगर कॉमर्शियल फार्मिंग की बात करें तो कॉमर्शियल फार्मर के ऊपर डिपेंड करता है। कॉमर्शियल आप जो फार्मर भाई हैं वो हज़ार से भी शुरू कर देते हैं, कॉमर्शियल दस हज़ार वाले भी बैठे हैं। तो कॉमर्शियल फार्मिंग के लिए कोई इसकी रिक्वायरमेंट की जरूरत नहीं है, जैसी जिसकी पूंजी जो जितनी लगा सकता है उसी हिसाब से।
हाँ, जितनी जेब अलाउ करती है उस हिसाब से कर सकते हैं।
जी बिल्कुल।
तो मुंजाल साहब, आपने जो है ये इस ब्रीड के बारे में और poultry farming के बारे में इतनी अच्छी जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद साहब।